हेलो फ्रेंड्स, हम लोग एंशिएंट इंडियन हिस्ट्री और कल्चर सीरीज़ कर रहे थे। उसमें हम लोगों ने इंडस वैली सिविलाइजेशन कर ली थी। उसके बाद क्रोनोलॉजिकल ऑर्डर में हम लोगों ने आर्यन माइग्रेशन थ्योरी और वैदिक लिटरेचर वाला पार्ट किया था। इसी में कंटिन्यूटी में हम लोग आगे बढ़ेंगे। आज हम लोग करेंगे राइज ऑफ न्यू रिलीजन्स और Buddhism और जैनिज़्म इन पर्टिकुलर हम लोग डिटेल में करेंगे। अगर आप लोगों ने ये चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें, जिससे आपको जो अगले अपडेट्स होंगे, जो हम लोग पूरा जो कन्वेंशनल जीएस है, स्टैटिक जीएस और जो डायनेमिक जीएस है करंट अफेयर्स का, वो सारा हम लोग जो करने वाले हैं, वो अगर आप सब्सक्राइब कर लेंगे तो आपको अपडेट्स मिलते रहेंगे। तो बेसिक जो कॉन्सेप्ट है हमारी आज के डिस्कशन की, वो ये है कि जो पोस्ट वैदिक पीरियड था, अगर आपने जस्ट पिछला वाला वीडियो नहीं देखा है तो देख लीजिएगा, वैदिक सिविलाइजेशन, वैदिक कल्चर की हम लोगों ने बात की थी। पोस्ट वैदिक पीरियड जो बिफोर क्राइस्ट 600 बीसी के, मतलब क्राइस्ट के आने से पहले 600 साल पहले से स्टार्ट हुआ और 600 सी क्राइस्ट के 600 साल बाद तक, ये करीब 1200-1500 सालों का जो तो जो आपका पीरियड था, उस समय के कल्चरल डेवलपमेंट्स क्या हो रहे थे। ये बेसिकली ये जो 500-600 बीसी का जो टाइम था वो वर्ल्ड हिस्ट्री में, सिर्फ इंडियन हिस्ट्री में नहीं, वर्ल्ड हिस्ट्री का टर्निंग पॉइंट था। वर्ल्ड हिस्ट्री का टर्निंग पॉइंट का मतलब ये है कि उस समय आप देखो कि इंडिया में Buddhism, जैनिज़्म, चारवाक, लिंगायत, काफ़ी सारे कल्चर डेवलप हो रहे थे। तो वर्ल्ड लेवल पे भी आप देखो अरिस्टोटल, प्लेटो, सोक्रेटिस, जरथुस्त्र, ये जो सारे फिलोसफर्स थे, इनका भी जो प्राइम टाइम था, इनका भी जो मेन एक्टिव पीरियड था वो भी यही था। तो इस समय पूरे वर्ल्ड लेवल पे इस टाइप से फिलोसफिकल आइडियाज़ प्रोड्यूस हो रहे थे हर जगह पे। इंडिया में अगर हम बात किया जाए तो राइज ऑफ न्यू रिलीजन्स आए क्यों, मतलब अगर हम रिलीजन्स की बात करें, Buddhism, जैनिज़्म, चारवाक और लिंगायत की मैं बात कर रहा तो ये सब आए ही क्यों, इनकी क्या ऐसी सडन ज़रूरत पड़ गई थी? तो इसकी वजह है जो वैदिक ट्रेडिशन था, लेटर वैदिक ट्रेडिशन बाद में आके वो कुछ कुछ रिजिड हो गया था। रिजिड होने का मतलब है सेक्रीफाइसेस पे बहुत ज़्यादा फोकस था, यज्ञ जिसको हम लोग बोलते हैं, आफ्टर लाइफ पे बिलीव करते थे, मोक्ष चाहिए तो मोक्ष, एक जन्म के बाद अगला जन्म होता है, उस जन्म को सुधारने के लिए हमें जो है अच्छे काम करने चाहिए। थोड़ा सा आइडल वर्शिप काफ़ी कॉमन हो गई थी, कास्टिज्म काफ़ी आ गया था, जेंडर जो आइडेंटिटीज आइडेंटिटीज़ हैं वो काफ़ी रिजिड हो गई थी। और ये जो फिलोसफर थे, जो Buddhism जैनिज़्म वाले फिलोसफर थे, वो रिलीजन पे नहीं, वो बिलीव करते थे इंडिविजुअल एजेंसी पे।
मतलब यहाँ पे एक स्टार्क कंट्रास्ट है। रिलीजन जो है वो सोशल सोसाइटी लेवल का फिनोमेना हो गया, और ये जो फिलोसफर थे Buddhism जैनिज्म, ये एक इंडिविजुअल ह्यूमन बींग्स के लेवल पे वर्क कर रहे थे। तो सोशल वर्सेस इंडिविजुअल, ये एक डिफरेंस आया था जो नई फिलोसफी इन फिलोसफर्स ने दी थी। इनमें कुछ कॉमन थीम थी, मतलब अगर हम Buddhism जैनिज्म अभी हम लोग डिटेल में भी करेंगे, बट इनमें कॉमन एक थीम ये थी, they used to believe there is no other world, there is no meaning of sacrifice और आर्म्स, इन सब की कोई मतलब नहीं है। और ये कुछ रिबर्थ में बिलीव नहीं करते थे। और ऐसा नहीं कि सारे लोग ही ऐसे थे, अलग-अलग लोग भी थे। कुछ लोग फैटलिस्ट थे, जो होना है वो होगा, एवरीथिंग इज प्री डिटरमाइंड, ऐसे आजीविकास कहलाते थे। आजीवक अगर आपको ये टर्म कहीं पूछे तो इनकी जो कोर फिलोसफी थी that is everything is pre determined, सब कुछ पहले से डिसाइड हो चुका है, जो होना है वो होके रहेगा। इस टाइप की जो फिलोसफी वाले जो थे, फैटलिस्ट जो बंदे थे, वो आजीविकास कहलाते थे। वीजा वी मेटेरियलिस्ट लोग भी थे, मेटेरियलिज्म फिलोसफी भी उस समय थी। लोकायत्स बोलते हैं, लोकायत एक वर्ड मुझे याद है जीएस जनरल स्टडीज़ में कहीं ना कहीं आईएएस एग्जाम से पूछा गया है मेंस में पेपर में। तो लोकायत वो लोग थे जो मेटेरियलिस्ट फिलोसफी में थे, खाओ पियो ऐश करो मस्त रहो। चारवाक मुझे याद आ रहा है एक फिलोसफर जो इस फिलोसफी में बिलीव करते थे और वो उसके प्रपोनेंट थे, खाओ पियो ऐश करो, ऋणम गत्ता गतम पिबेत और मजे लूटो <laughs> लाइफ के। ये जो फिलोसफी थी ये लोकायत, लोकायत मतलब लोक, ये जो वर्ल्ड है इसमें बिलीव करने वाले मेटेरियलिस्ट। बाकी Buddhism और जो जैनिज्म ट्रेडिशन था उसका हम लोग डिस्कस करेंगे, बट ये ऐसा नहीं कि जो राइज ऑफ न्यू रिलीजन वाला जो पीरियड था जिसमें Buddhism और जैनिज्म आ रहा था तो हिंदुज्म या जो वैदिक हिंदुज्म है वो ख़त्म हो गया था। उस समय पुरानिक हिंदुज्म जो था, लेटर जो वैदिक पीरियड था वो रिसर्च कर रहा था, जिसमें वैष्णिज्म, शैवाइट, शक्तिज्म, दशावतार जो हैं ये सारे, और पुराणाज जो थे वो सिंपल Sanskrit में इस समय लिखे जा रहे थे। तो ये सारी चीज़ें इस समय हो रही थी। तो और हम लोग डिस्कस करते हैं इस बारे में। आ, इस समय जो अगर हम लोग बात करें जो मेन जो बड़े लेवल पे रिलीजन निकल के आया वो Buddhism था। Buddhism के बारे में हम लोग डिस्कस करेंगे। सिद्धार्थ गौतम ने इसको जो है प्रपोज किया था, सबको पता है सिद्धार्थ गौतम, गौतम Buddha 563 से 483 बीसी के पास आसपास, 500 बीसी याद रख सकते हैं, अब इतना डिटेल तो नहीं याद रहेगा। तो इनके बारे में, Buddhism के बारे में डिस्कस करने से पहले मैं आपको फिर से क्लियर कर देता हूँ कि ये जो Buddhism जैनिज्म जब आए तो ये इतने अपीलिंग क्यों लगे बाकी लोगों को। उस समय की जो सोसाइटी थी, मैंने बताया कास्टिज्म काफ़ी ज़्यादा था, बर्थ जो है वो बेसिस बन चुका था वर्ण का। तो ब्राह्मण और क्षत्रिय को तो प्रिविलेज मिलती थी, बट जो वैश्य और शूद्र थे उनकी जो है सोशल स्टेटस में थोड़ी सी स्टेटस नहीं मिल पा रही थी। अच्छा, ब्राह्मण क्षत्रिय एक दूसरे के डोमिनेशन के अगेंस्ट जो है करते रहते थे, कहीं ना कहीं उनका एक रिलीजन को और एक जो है अपने पॉलिटिकल पावर को आगे करता रहते थे। लेकिन उस समय जो इंडियन इकोनॉमी थी वो थोड़ी सी एग्रीकल्चर बेस्ड हो गई थी और एग्रीकल्चर में ट्रेड स्टार्ट हो गया था। ट्रेड से वैश्य लोगों को इम्पोर्टेंस मिलने लगी, तो वैश्य लोगों को इम्पोर्टेंस मिली, बट जो सोशल हायरार्की थी वो उनकी ब्राह्मण और क्षत्रिय की बात आती थी, तो वो लुक डाउन किए जाते थे बाकी लोगों से, ब्राह्मण और क्षत्रिय से। अच्छा, वैश्य लोग मनी लेंडिंग से काफ़ी रिच हो गए थे, तो अब वो पसंद नहीं करते थे कि कोई उनको लुक डाउन करे। तो वैश्य लोगों ने Buddhism और जैनिज्म को बढ़ने में काफ़ी सपोर्ट दिया। जो इनिशियल सपोर्ट आया था Buddhism और जैनिज्म को, वो ट्रेडर कम्युनिटी से ही आया था। इनिशियल जो सपोर्ट आया था, मैं बताने की कोशिश करूँ कि Buddhism जैनिज्म अपने पाँव क्यों जमा पाया इंडिया में, तो उसकी वजह है कि ट्रेडर कम्युनिटी ने उसको सपोर्ट किया। और अगर आज भी आप देखें तो जैनिज्म को मानने वाले ज़्यादातर लोग ट्रेडिंग या बिजनेस कम्युनिटी वाले ही हैं। बाद में आके उस समय भी मतलब फिर तो आपको मालूम है अशोका जो कि क्षत्रिय था उसने भी Buddhism में एक्सेप्ट किया, तो बाद में तो खैर ये कॉमन मासेस तक पहुंच गए, बट इनिशियल यही था। तो जो वैदिक पीरियड था वो सुपरस्टिशन थोड़े से बढ़ गए थे, ब्राह्मणिकल डोमिनेंस था। संस्कृत जो अब तक की लैंग्वेज थी वो चार्म खोने लगी थी, लोग इस समय प्राकृत बोलने लगे थे, पाली जैसे प्राकृत जिसमें लिखी गई है बुद्धिस्ट बुद्धिस्ट लिटरेचर, वो जो है इस समय आए। तो बहुत गौतम Buddha और महावीर स्वामी जो जैनिज्म के थे, उनका जो मेन पॉइंट था वो था कि ब्राह्मण्स की अथॉरिटी को उन्होंने डिस्प्यूट किया, ब्राह्मण्स की अथॉरिटी को एक्सेप्ट नहीं करते थे। Buddhism पे डिटेल में आते हैं। Buddhism जो है वो लोग गौतम Buddha से रिलेट करते हैं, बट अगर हम लोग देखें तो Buddhism में जो Buddha Buddha जिसको मानते हैं, Buddha वो है जिसको बुद्धत्व मिल गया हो, मतलब परफेक्ट enlightenment मिल गया हो। तो ऐसे गौतम Buddha ही नहीं, ऐसे ट्वेंटी नाइन उनतीस Buddha हैं जिनको बुद्धत्व मिल चुका है, और गौतम Buddha भी उनमें से एक है। और गौतम Buddha नंबर वन पहले Buddha नहीं थे, गौतम Buddha अट्ठाईसवें नंबर के Buddha थे। इससे पहले सत्ताईस Buddha हो चुके थे। मैत्रेय भी जैसे एक Buddha थे, और भी कई लोग हैं, कश्यप, गौतम, मैत्रेय, सिद्धार्थ, जो हम लोग सिद्धार्थ गौतम जिनकी बात करें वो भी एक Buddha थे। तो इनसे पहले भी और Buddha लोग हो चुके थे। तो अच्छा, एक माना जाता है कि ट्वेंटी नाइन्थ Buddha अभी आना है फ्यूचर में।
फिर गौतम Buddha की अगर थोड़ा सा लाइफ के बारे में बात करें तो गौतम Buddha के बारे में हमें पता होना चाहिए, सिद्धार्थ गौतम, क्योंकि वही सबसे पॉपुलर Buddha हैं हमारे कल्चर में। तो उनका जो बर्थ हुआ था नेपाल में, लुम्बिनी में हुआ था, मॉडर्न डे नेपाल, उस समय तो हम इंडिया ही बोल सकते हैं। शुद्धोधन एक लीडर थे शाक्य क्लैन के, एक क्लैन में बटा हुआ था सोसाइटी उस समय, तो शाक्य क्लैन के थे, तो शाक्य मुनि गौतम भी बोलते हैं, इसीलिए सिद्धार्थ गौतम को। तो कपिल वस्तु इनकी कैपिटल थी, जो लुम्बिनी जो जगह है वो कपिल वस्तु किंगडम के अंदर आती थी, रिपब्लिक थी, मोनार्की नहीं थी। महामाया जो है, मदर का जो नाम था वो महामाया था। तो <clears throat> सबको पता है स्टोरी की कैसे उनको डिसइल्यूजमेंट डिसइल्यूजनमेंट हो गया वर्ल्ड से। चैरिटियर वाली स्टोरी सबने पढ़ी होगी कहीं ना कहीं, तो वो उस चीज़ पे मैं नहीं कर रहा हूँ। फोकस करेंगे कुछ काम के पॉइंट्स पे कि जब इनको डिसइल्यूजनमेंट हो गया वर्ल्ड से उनतीस साल की उम्र में और ये एसेटिक बन के निकल गए, तो पहले ये राजगीर में गए थे, राजगृह नाम था पहले, अब तो राजगीर बिहार में, और वहाँ पे एसेटिक की लाइफ जो है उन्होंने बिताना स्टार्ट कर दिया था। वहाँ पे उनकी मुलाकात मगध के जो महाराज थे बिंबिसार, उनसे भी हुई थी। उन्होंने उनको इनवाइट भी किया था, अपनी किंगडम भी ऑफर की थी, बट उन्होंने रिफ्यूज़ कर दिया था। और अपने शिष्यों के साथ, जिनमें से कौंडिन्य एक बहुत फेमस शिष्य था, उनके साथ जो है चले गए थे। पहले तो उन्होंने काफ़ी ऑस्टेरिटी वाला जो है पाथ अपनाया था, लेकिन फिर उन्होंने चेंज कर लिया। उन्हें लगा कि सेल्फ इंडल्जेंस जितना बुरा है उतना सेल्फ मोटिफिकेशन भी उतना ही बुरा है, तो मिडिल पाथ अपनाना चाहिए। और मेडिटेशन करने लगे। एक पीपल ट्री सबको मालूम है, गया में बोधि ट्री जिसको फेमस नाम है, तो बोधि वृक्ष के नीचे करने लगे और उनका नाम पड़ गया शाक्य मुनि Buddha, Buddha of the Shakya clan. और फिर इनके शिष्य भी बढ़ते गए, फिर उन्होंने सरमन करना स्टार्ट किया और फोर नोबल ट्रुथ और एट फोल्ड पाथ, अष्टांग मार्ग जिसको बोलते हैं, उसका इन्होंने जो है बुद्धिस्ट टीचिंग के कोर पिलर्स बनाए। और जब इन्होंने दिया था यहाँ से फर्स्ट सरमन जो स्टार्ट की थी इन्होंने सारनाथ वाराणसी के पास एक जगह है, धर्म चक्र प्रवर्तन उसको बोलते हैं। फिर इनके जो शिष्य थे उन्होंने संघ बनाना स्टार्ट कर दिए, डिसाइपल्स ने यूनियन बनाना स्टार्ट कर दिए, संघ जिसको बोलते हैं। और Buddhism के तीन जो पार्ट थे, Buddha, धम्म और संघ, ये कंप्लीट हो गया। और जो बाकी Buddha की जो एज थी, जो लाइफ थी, उन्होंने पूरे देश में घूमने में लगाई, संघ को बढ़ाया, उन्होंने जगह जगह अपने संघ खोले, टीचिंग्स को प्रोपोगेट किया। और उनके जाने के बाद ये संघ और बढ़ते गए, विहार बनते गए। और इनके मतलब जो है धीरे धीरे हम लोग और डिस्कस करेंगे कि इनकी जो फिलॉसफी है वो भी थोड़ी थोड़ी Buddhism की फिलॉसफी थोड़ी सी चेंज होती गई। एक आपको पिक दिख रही होगी, symbol of five major events in Buddha's life. तो Buddha की लाइफ में जो बर्थ था उसको लोटस से डिस्क्राइब करते हैं, लोटस का सिंबल दिया जाता है, आपको कहीं दिख रहा होगा इसमें। Buddha की बर्थ को lotus and bull, gate departure जो था घर से उसको हॉर्स से दिखाते हैं। Enlightenment जो मिला था निर्वाण बोधि ट्री से दिखाते हैं। जो फर्स्ट सरमन इन्होंने दिया था उसको व्हील से दिखाते हैं। जो इंडिया के फ्लैग में व्हील है धर्म चक्र प्रवर्तन वाला, वो यहीं से आया है, सारनाथ से। डेथ जो है जिसको महापरिनिर्वाण बोलते हैं वो स्तूपा से दिखाते हैं। स्तूप अगर आपको कहीं पे दिखे, सांची का स्तूप या बहुत सारे स्तूप बने हुए हैं, तो वो जो स्तूपा होते हैं वो उनकी डेथ का एक तरीके से सिंबल है। आगे बढ़ते हैं हम लोग, Buddhism से रिलेटेड और चीज़ें डिस्कस करते हैं। Buddhism के बेसिक्स पे आते हैं। Buddhism में और क्या-क्या जो है पॉइंट्स हैं हमें कवर करने के लिए। तो मैंने बताया कि फोर नोबल ट्रुथ, धर्मचक्र प्रवर्तन में Buddha जो Buddha है उन्होंने बताया कि जो वर्ल्ड है वो basically it is it is full of sorrow, दुख से भरा हुआ है। बर्थ टू डेथ हर समय हमें सॉरोज मिलते रहते हैं, दुख, सॉरो। फिर दुख का कारण क्या है? तो दुख का कारण उन्होंने बताया कि तृष्णा है। तृष्णा मतलब cause of sorrow is desire, तृष्णा इज डिजायर, इच्छा। हम अपनी इच्छाओं की वजह से, ह्यूमन डिजायर की वजह से बर्थ और रिबर्थ की साइकिल हमें होती रहती है, मिलती रहती है, और इसकी वजह से हमें यही हमारे दुखों की वजह है। तो दुखों का निरोध कैसे करें, प्रिवेंट कैसे करें, रोके कैसे, इट इज पॉसिबल. Buddha ने बोला कि हम अपनी डिजायर्स पे ट्रायम्फ करके हम इन सारों से गेट रिड ऑफ हो सकते हैं, इनसे मुक्ति पा सकते हैं। तो what is the path of prevention of sorrow? तो उसका जो four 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 noble truth का जो चौथा पार्ट था वो है कि कि मैन जो है ये इस सारो से बच बच सकता है, दुख से बच सकता है बाय फॉलोइंग मिडिल पाथ। मध्यम निकाय इसको बोलते हैं, बीच का रास्ता, फॉलो द मिडिल पाथ, बिल्कुल बीच में चलो, ना लेफ्ट एक्सट्रीम ना राइट एक्सट्रीम, ना बहुत ज़्यादा सेल्फ कंट्रोल, ना बहुत ज़्यादा सेल्फ मॉर्टिफिकेशन, अपने को टॉर्चर भी नहीं करना है साधु सन्यासियों की तरह, और ग्रेटिफिकेशन भी नहीं करना है, तो अपनी सारी डिजायर्स फुलफिल करने की कोशिश भी नहीं करना है, बीच में चलना है, मिडिल पाथ फॉलो करना है। अब वो मिडिल पाथ जो है उसको थोड़ा सा और डिस्क्राइब करने के लिए अष्टांग मार्ग बताया गया, एट फोल्ड पाथ, मैंने दिखाया भी है पिक में। अष्टांग मार्ग में आठ हिस्से हैं। राइट विजन, राइट का मतलब सम्यक, बिल्कुल सही, यही होना चाहिए, सही दृष्टि रखनी है, right vision, right resolution, right action, right speech, सम्यक वाणी जिसको बोल सकते हैं, right livelihood, right efforts, right memory, right meditation. तो ये जो आठ चीजें थी, ये एट फोल्ड पाथ Buddhism की फिलॉसफी का एक बहुत इंपॉर्टेंट हिस्सा थी।
हम लोग और आगे बढ़ते हैं, बुद्धिस्ट लिटरेचर के बारे में बात करते हैं। ये बुद्धिस्ट लिटरेचर जो है कल्चर के जब क्वेश्चंस बनते हैं तो ये छोटी-छोटी त्रिपिटक पे कोई शॉर्ट क्वेश्चन बन सकता है, जातक पे बन सकता है, मिलिंद पन्हा पे बन सकता है, अश्वघोष का मैंने एक नाम दिया है, बुद्धिस्ट स्कॉलर में एक फेमस स्कॉलर थे, इनके ऊपर शॉर्ट क्वेश्चन बनते हैं तो हम लोग डिस्कस कर लेते हैं। त्रिपिटक डिस्कस करते हैं। त्रिपिटक का मतलब होता है थ्री बास्केट, थ्री, थ्री पिटक मतलब बास्केट। त्रिपिटक जो है वो एक बुद्धिस्ट स्क्रिप्चर्स के लिए ट्रेडिशनल टर्म है। ये पाली में लिखे गए थे, most of the Buddhist literature Pali में लिखे गए थे। तीन जो हैं इसमें पिटक मतलब पिटारे हैं, वो एक है विनय पिटक, सुत्त पिटक एंड अभिधम्म पिटक। आपको कुछ लग रहा होगा कि सुत्त पिटक तो सूत्र होना चाहिए, तो सूत्र हो गया संस्कृत में, सुत्त पिटक जो लिखा हुआ है वो पाली में लिखा हुआ है। पाली एक तरीके से संस्कृत का अपभ्रंश है, मतलब एक तरह से संस्कृत का थोड़ा सा डिग्रेडेड फॉर्म है। अभिधम्म लिखा हुआ है तो अभिधर्म होना चाहिए, तो वो संस्कृत और पाली का डिफरेंस है। तो विनय पिटक, सुत्त पिटक एंड अभिधम्म पिटक ये हैं क्या? ये सारे के सारे ये श्लोकाज हैं, सूत्राज हैं। अब जैसे सुत्त पिटक की बात किया जाए तो इसमें दस हजार के करीब सूत्राज हैं। जो बुद्धिस्ट काउंसिल हुई थी Buddha के डेथ के बाद, जो पहली बुद्धिस्ट काउंसिल हुई थी, उसमें जो सारे स्कॉलर्स जिस डिसीजन पे पहुंचे थे किंग अजात शत्रु के पैटर्नस पे, तो वहाँ पे इसमें डिस्कस हुआ था कि क्या है रास्ता, कैसे हमें फॉलो करना चाहिए। विनय पिटक जो है, जो संघ था उसमें जो मॉन्क्स और नन्स रहते थे, आ, उनकी बुक ऑफ डिसिप्लिन है कि मतलब भैया आपको ये डिसिप्लिन फॉलो करना है, संघ में रह रहे हैं तो आपको ये फॉलो करना है। अभिधम्म पिटक जो है वो उसमें Buddhism की डॉक्ट्रिन ऑफ फिलोसफीज हैं, और इसमें अभिधम्म पिटक पे के भीतर भी सब बुक्स हैं, इसकी सात सब बुक्स हैं और वेरियस टॉपिक्स डिस्कस की गई हैं, कई सारे डिबेट्स डिस्कस किए गए हैं, क्वेश्चंस एंड आंसर दे रखे हैं। तो ये तीन जो है त्रिपिटक जो है ये, ये Buddhism, बुद्धिस्ट लिटरेचर का बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट है। फिर आते हैं जातक पे। जातक जो है वो एक तरीके से फिलॉसफी नहीं है, फोकलोर लिटरेचर है। जातक की कहानियां हैं, आम लोगों से जुड़ी हुई कहानियां, फोकलोर लिटरेचर है। और इसमें Buddha की जो पिछले बर्थ थी उनकी भी कुछ कहानियां कि Buddha के पिछले जन्म में ये थे, उसकी रिलेटेड कोई कहानियां। तो इसमें कुछ 500 अराउंड पोएम्स भी हैं। संस्कृत में इसको जातक माला भी कहते हैं। चाइना और ईस्ट एशिया तक ये काफ़ी फैल गए थे जातक की कहानियाँ। मिलिंद पन्हा, मिलिंद पन्हा क्वेश्चंस ऑफ मिलिंद है। मिलिंद भी थोड़ा सा डिस्टॉर्टेड फॉर्म है। एक इंडो ग्रीक किंग है मिएंडर, और एक बुद्धिस्ट मॉन्क था नागसेन। तो उन दोनों के बीच में डिबेट हुई थी समवेयर फर्स्ट सेंचुरी बीसी के आसपास, मतलब Buddha से चार पाँच सौ साल बाद। तो इसकी जो है ये बुक करीब मिलिंद पन्ना सिक्स्थ बुद्धिस्ट काउंसिल, अभी आएंगे बुद्धिस्ट काउंसिल पे, तब उसमें पब्लिश हुई थी दोनों के बीच में डिस्कशन का। एक और फेमस बुक है दीप वंश। दीप वंश मतलब दीप, दीप, द्वीप जो होगा अगर संस्कृत में बोल रहे हैं तो आइलैंड को बोलते हैं, तो क्रॉनिकल्स ऑफ द आइलैंड। और आइलैंड हमारे लिटरेचर में कहाँ होना चाहिए, तो भाई श्रीलंका की बात चल रही है ऑफकोर्स। तो श्रीलंका का ओल्डेस्ट हिस्टोरिकल रिकॉर्ड जो है दीप वंश में है। ये थर्ड और फोर्थ सेंचुरी बीसी के अराउंड कंपाइल किया गया था, समवेयर इन अनुराधापुर इन श्रीलंका। और इसमें जो है श्रीलंका के पाली लिटरेचर में बहुत इंपॉर्टेंट वर्क है और इसमें जो है Buddha की टीचिंग्स भी हैं और Buddha का वहाँ पे अराइवल ऑफ Buddha टीचिंग और श्रीलंका के जो फीचर्स हैं उनकी बातें हैं इसमें। और इससे और भी रिलेटेड है, महावंशा भी एक है, ग्रेट कॉनिकल। बाकी Buddha चरित अश्वघोष ने लिखी थी, एक संस्कृत का वर्क था और ये सेकेंड सेंचुरी बीसी में लिखी गई थी। अश्वघोष एक बुद्धिस्ट स्कॉलर थे। और भी बुक हैं बट उतनी फेमस नहीं है, ललित विस्तार, बोधिवंशा, इनको याद रखने का कोई फायदा भी नहीं है। बुद्धिस्ट स्कॉलर्स पे आते हैं, कौन कौन से फेमस बुद्धिस्ट स्कॉलर्स थे। तो एक अश्वघोष का मैंने नाम लिया था और ये आ, कालिदास से पहले के टाइम थे, क्योंकि संस्कृत के थे इसलिए मैं कालिदास का नाम ले रहा हूँ। और ये आ, ऐसे समझ लीजिए कि ये आ, अगर कुषाण किंग कनिष्क का नाम सुना हो आपने, तो कनिष्क के ये कोल्ट राइटर थे। Buddha चरित लिखी थी इन्होंने और नंद के बारे में उस समय महालंकार बुक ऑफ ग्लोरी अपने किंग्स के बारे में लिखा होगा। नागार्जुन अगर आपने सुना हो, Buddhism के बहुत बड़े स्कॉलर थे नागार्जुन, और वो सातवाहन South इंडिया में गौतमी पुत्र एक किंग थे उनके, मॉडर्न डे आंध्र प्रदेश नागार्जुन कोंडा के आसपास एक ब्राह्मण फैमिली में उन्होंने बर्थ लिया था नागार्जुन ने। और उनका अर्ली वर्क संस्कृत में था, पाली में नहीं था। और उनकी मिडिल वे जो होती है Buddhism की, उसके ऊपर एक थ्योरी थी शून्यवाद जिसको बोलते हैं, एम्प्टीनेस। फिर और भी स्कॉलर थे जैसे Buddha घोष हैं और धर्म कीर्ति हैं, बट इनके बारे में हमें कोई बहुत ज़्यादा जानने की जरूरत नहीं है। आगे बढ़ते हैं, बुद्धिस्ट काउंसिल्स करते हैं। बुद्धिस्ट काउंसिल, बुद्धिस्ट काउंसिल्स मतलब Buddha के जाने के बाद जो उनके डिसाइपल्स थे वो मीटिंग्स करते थे और उन मीटिंग्स में अपने डिबेट और डिस्कशंस लाते थे। तो इस टाइप की छः काउंसिल हुई थी, मैंने पिक में चार का ही दिखाया है, बट ऐसी छः बुद्धिस्ट काउंसिल हुई थी। पहली बुद्धिस्ट काउंसिल करीब 400 बीसी के आसपास, अब उसमें एग्जैक्ट डेट दे रखी है पिक्स जो मैंने उठाई थी नेट से, बट पहली बुद्धिस्ट काउंसिल करीब 400 बीसी के आसपास हुई थी Buddha के जस्ट जाने के पास। किंग अजातशत्रु के पैट्रनेज में राजगीर जो है बिहार में, राजगृह जिसको बोलते थे, सत्तापानी के वो एक बिहार में एक बहुत फेमस टूरिस्ट स्पॉट है, वहाँ के आसपास।
और इसमें क्या हुआ था, तो इसमें पिटक्स जो बनाए गए थे, विनय पिटक, अभिधम्म पिटक, ये सब जो है इनकी जो रचना हुई थी उसी समय हुई थी। सेकेंड बुद्धिस्ट काउंसिल 383 बीसी के आसपास हुई थी। डिस्प्यूट हुआ था विनय पिटक के ऊपर, कोड ऑफ डिसिप्लिन के ऊपर डिस्प्यूट हुआ कि भाई क्या करना चाहिए। तो Buddhism में सेक्ट बनना स्टार्ट हो गया था इस समय, एक सेक्ट कुछ कह रहा है, दूसरा सेक्ट कुछ कह रहा है। थर्ड बुद्धिस्ट काउंसिल 250 बीसी के आसपास हुई थी, पाटलिपुत्र पटना, ये किंग अशोका के पैटर्नेज में हुई थी। और इसमें Buddha की टीचिंग्स जो अब तक दो बास्केट में थी उनको तीन बास्केट में कर दिया गया। अभिधम्म पिटक जो है इसी में स्टेब्लिश हुई थी और अब यहाँ पे आके त्रिपिटक जो है वो कंप्लीट हो गई और इसमें जो विनय पिटक के जो डिस्प्यूट थे जो सेकेंड काउंसिल में थे वो कवर हो गए। चौथी बुद्धिस्ट काउंसिल 72 आफ्टर डेथ, मतलब आ, ये कश्मीर में हुई थी। ये अब हम समझ लीजिए कि ये हम लोगों की आफ्टर क्राइस्ट वाला जो हम लोगों का पीरियड है वो स्टार्ट हो गया है हिस्ट्री में, इंडियन हिस्ट्री में। तो इस समय कश्मीर में हुई थी fourth Buddhist council, Kushan king Kanishka के बारे में, इनके बारे में भी हम लोग डिस्कस करेंगे कनिष्क के बारे में। इस समय क्या हो रहा था, ये जो चौथी काउंसिल थी, इसका एक बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि चौथी काउंसिल वो काउंसिल थी जहां पे Buddhism में आके जो सेक्ट थे उनमें दो फाड़ हो गया, टूट गया, महायान अलग, हीनयान अलग। अभी डिस्कस करेंगे महायान और हीनयान के बारे में, बट महायान और हीनयान का जो डिवीजन था वो चौथी काउंसिल में ही हुआ था। और एक <clears throat> जब ये महायान और हीनयान टूट गए तो जो फिफ्थ बुद्धिस्ट काउंसिल थी वो बर्मा में हुई थी, मंडाले बर्मा में। इसमें Buddha की टीचिंग को रिसाइट करना और सिस्टमेटिकली उनको एग्जामिन करना पर्पस था। सिक्स्थ बुद्धिस्ट काउंसिल भी बर्मा में हुई थी, बर्मीज जो उस समय, अच्छा सिक्स्थ बुद्धिस्ट काउंसिल बहुत बाद में हुई है, 1954, मतलब ये आप समझ लीजिए कि अभी इंडिया की फ्रीडम के जस्ट बाद 1954, ये तो अभी की बात हो गई। तो ये जो है सिक्स्थ बुद्धिस्ट काउंसिल हुई थी, बुद्धिस्ट ये बर्मीज गवर्नमेंट ने करवाई थी और जेन्युइन जो बुद्धिस्ट की जो फिलॉसफी उसको उसको आगे बढ़ाने के लिए बहुत सारे कंट्रीज़ के स्कॉलर को बुलाया गया था। तो आप ऐसे समझ लीजिए कि जो पुराने समय में हुई थी 4-5 मान सकते हैं, और चौथी बुद्धिस्ट काउंसिल इंपॉर्टेंट थी कि उसमें Buddhism टूट गया था हीनयान और महायान में। आगे बढ़ते हैं, हीनयान और महायान में डिफरेंस करते हैं। अच्छा, यान तो सबको पता होगा, यान तो व्हीकल को बोलते हैं, हीन मतलब छोटा, लेसर व्हीकल, महा मतलब बड़ा, मतलब ग्रेटर व्हीकल। तो देखिए हुआ क्या कि हीनयान था वो जो Buddhism की ओरिजिनल फिलोसफी थी, थोड़ी सी आर्थोडॉक्स, कंजर्वेटिव। बाद में इसको लोगों ने जो है इसको हीनयान बोलना स्टार्ट कर दिया। महायान जो है वो लिबरल टाइप की थी और लिबरल सेगमेंट था बुद्धिस्ट का, इसको बिग बोर्ड भी बोलते हैं। एक्चुअली क्या था कि हीनयान और महायान में एज सच बेसिक फिलोसफी में कोई डिफरेंस नहीं है, सिवाय इसके कि हीनयान थोड़ा सा रिजिड था।
और ओरिजिनल चीज़ों को कि Buddha ने ये बोला है तो बस बोला ये फॉलो करना है। महायान थोड़ा सा लिबरल था। और ये जो फैला है इंडिया के बाहर Buddhism, China, Japan, Vietnam, Korea, Singapore, Nepal, Taiwan, Bhutan, Tibet, Mongolia, जो भी फैला है वो आप समझ लीजिए महायान Buddhism ही है। Tibet का जो Buddhism है वो पूरा का पूरा महायान है। तो महायान जो डॉक्ट्रिन है वो कोई डिफरेंस नहीं है सिवाय कि यूनिवर्सल लिबरेशन ही है और वो Buddha की ही वो है, बट थोड़ा सा लिबरल टाइप की है। ये मंत्राज में बिलीव करते हैं, जो कि ओरिजिनल Buddha का ये कहना था कि मंत्राज वंत्राज में नहीं है और हमें जो है मूर्ति पूजा नहीं करना चाहिए, बट महायान मूर्ति पूजा भी करते हैं। देखते हैं ये Buddha की मूर्ति मिलती हैं और ये मंत्राज भी रिसाइड करते रहते हैं। तो दोनों में बेसिक तो डिफरेंस नहीं है, सिवाय रिजिडिटी का ही एक डिफरेंस है। बाकी बोधिसत्व मैंने यहाँ पे लिख रखा है। बोधिसत्व वो है जिनको बुद्धत्व मिल गया हो, तो जब ऐसे बोलना चाहिए जिनको enlightenment मिल गया हो, तो बुद्धास अलग थे, बोधिसत्व अलग हैं। बोधिसत्व आठ हैं और ये गौतम Buddha के मैनिफेस्टेशन ही माने आते हैं। अवलोकितेश्वर, मंजूश्री, ये कुछ फेमस बोधिसत्व हैं। बाकी मैत्रेय Buddha, वज्रपानी Buddha, ये ये जो है बोधिसत्व आते हैं, ऐसे जो इनलाइटेंड बीइंग्स थे उनको बोलते हैं। अच्छा, Buddhism की जो अगर आप कहीं पे भी इमेज देखेंगे तो एक ट्राइडेंट अगर मिलेगा तो ट्राइडेंट या तीन जो ट्रिपल ज्वेल जिनको बोलते हैं त्रिरत्न, तो एक Buddha यानी कि टीचर, धर्म मतलब उनकी जो टीचिंग, और संघ मतलब उनकी जो कम्युनिटी है, ये इनके फेथ का इंपॉर्टेंट हिस्सा है। अच्छा, कुछ चीज़ें डिस्कस कर लेते हैं। बुद्धिस्ट श्राइन, छोटे मोटे पॉइंट्स। भाई Buddha का जन्म कहाँ हुआ था? लुम्बिनी में हुआ था। मैंने देखी स्लाइड के नीचे लिखा हुआ है, Buddha का जन्म लुम्बिनी में हुआ था। enlightenment कहाँ मिला था? बोध गया में मिला था, बताया था वैसे के लिए। धर्मचक्र प्रवर्तन कहाँ पे? सारनाथ में। कुशीनगर क्यों फेमस है? डेथ हुई थी, स्तूपा की मैं जो बात कर रहा था, स्तूप से इनकी डेथ दिखाते हैं गौतम Buddha की, तो कुशीनगर। बाकी और फेमस जगह श्रावस्ती है, जहाँ जहाँ पे Buddha की लाइफ से कुछ रिलेटेड पार्ट है। राजगीर, वैशाली, अमरावती आंध्र प्रदेश में, वहाँ पे Buddha स्तूपा मिले हैं मौर्यन टाइम के, सातवाहन किंग ने बनवाए थे। नागार्जुन कोंडा आंध्र प्रदेश, वहाँ पे भी बुद्धिस्ट विहार मिले हैं, चैत्य और विहार मतलब यूनिवर्सिटीज और मोनास्ट्रीज होती थी बुद्धिस्ट की। Ajanta caves, Ajanta caves rock cut caves हैं, सेकेंड से एट सेंचुरी आफ्टर death, Maharashtra Aurangabad. यहाँ पे सातवाहन डायनेस्टी ने काफ़ी केव्स बनवाई थी, फिर और भी डायनेस्टीज आई गई थी, केव बनाई थी। जातक की जो कहानियाँ हैं वो यहाँ पे है। पद्मपानी, वज्रपानी की पेंटिंग्स हैं यहाँ पे। अंकोर वाट कंबोडिया, सूर्यवर्मन किंग्स ने बनवाया। पहले तो विष्णु पे थे, बाद में Buddhism, जैसे जैसे हमारे यहाँ कल्चर चेंज होता गया वैसे वहाँ पर रिफ्लेक्शन दिखता गया। बोध गया, महाबोधि टेम्पल के लिए फेमस है, वर्ल्ड हेरिटेज साइट है। बोधि ट्री, पीपल का ट्री है, वैसे तो ओरिजिनली बोध गया में ही था, बट श्रीलंका में चला गया था और फिर वहाँ से यहाँ पे लाया गया। काफ़ी लंबी स्टोरी है। और oldest living human planted tree in the world माना जाता है। बोरोबुदूर इंडोनेशिया, यहाँ पे भी बुद्धिस्ट हेरिटेज साइट है, Buddha के स्टेचूज हैं। बामियान अफगानिस्तान, तोड़ दिए गई थी Buddha की केव, गांधार स्टाइल में है। गांधार स्टाइल मतलब Indo Greek style. Ellora caves Buddhist भी हैं, जैनिज्म भी हैं, हिंदू भी रॉक कट टेम्पल्स भी हैं, राष्ट्रकूट किंग ने बनवाए थे। विक्रमशिला, उदंतपुरी, सुमरपुरी, ये सब बुद्धिस्ट विहार हैं, मतलब मोनास्ट्रीज हैं। पालास, पा, पाल किंग जो हुए थे उन्होंने बनाए थे। तो Buddhism के बारे में इतना ही हम लोग डिस्कस करेंगे। नेक्स्ट हम लोग करेंगे जैनिज्म पे। Thank you.